Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। Sri Lanka या मालदीव्स, इन दोनों देशों का जो ज्योग्राफिकल लोकेशन है, अगर ये ना होता तो शायद ही दुनिया में कोई ऐसा देश होता जो Sri Lanka या मालदीव्स की तरफ इनको देखता या इनकी मदद करने को सोचता। समय दर समय भारत और चाइना दोनों एक रेस में रहते हैं जहां पे वो अपने अपने हिसाब से Sri Lanka और मालदीव्स दोनों को सपोर्ट करते हैं, और शायद यही सबसे बड़ा कारण है कि क्यों Sri Lanka और मालदीव्स दोनों एक बैंकरप्ट देश है, क्योंकि इनको तो कोई काम रह नहीं जाता है कि ये अपने पॉलिसी को फॉर्म करे, क्योंकि बाहर से इनको सपोर्ट मिल जाता है। कुछ साल पहले चाइना Sri Lanka में तीन सोलर पावर प्लांट और एक विंड hybrid power generation को डेवलप करने वाला था, लेकिन इस कॉन्ट्रैक्ट को रद्द करके भारत को ये कॉन्ट्रैक्ट दे दिया जाता है, जो कि भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छी बात है और चाइना के पॉइंट ऑफ व्यू से ये अच्छी बात नहीं है। इस वीडियो में हम समझेंगे कि क्यों Sri Lanka या मालदीव्स को सपोर्ट करना चाइना की अपनी एक मजबूरी है, और इसमें हम कुछ मैप की मदद से समझेंगे और जो पूरा पर्सपेक्टिव रहने वाला है वो इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव रहने वाला है, क्योंकि अगर इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव ना रहे तो शायद Sri Lanka या मालदीव्स को इनको कोई पूछेगा भी नहीं। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास कोई सजेशन, कोई सुझाव है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। सो ये दो मार्च का आर्टिकल है जहाँ पे ये बताया जा रहा है कि Sri Lanka ने डील को चाइना के साथ कैंसिल किया और भारत को ये डील दे दिया, जो कि भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि भारत कभी भी ये नहीं चाहेगा, या इनफैक्ट अगर आप इस चीज़ को बहुत ही न्यूट्रल पर्सपेक्टिव से अगर आप देखते हैं, सोचते हैं, तो आप कभी नहीं चाहेंगे कि जिस देश के साथ आपके रिलेशंस अच्छे नहीं है उसका डेवलपमेंट हो, और ख़ास करके आपके देश के निकट, यानी कि Sri Lanka और मालदीव्स दोनों भारत के बहुत करीब है, तो अगर इन दोनों देशों के आसपास या इन दोनों देशों में अगर चाइना का इन्फ्लुएंस बढ़ता है तो इसका मतलब ये होता है कि हमारे लिए जो थ्रेट है वो भी बढ़ जाता है। अब क्योंकि किसी भी project को बनाने के लिए, उसको स्टार्ट करने के लिए पैसे चाहिए होते हैं, तो इस project को asian development bank इसको पहले loan दे रहा था या फाइनेंस कर रहा था, लेकिन क्योंकि अब Sri Lanka ने इस डील को कैंसिल कर दिया है तो इसका अब ये मतलब होता है कि गवर्नमेंट ऑफ India को ही इस पूरे project को फाइनेंस करना पड़ेगा। और एज अ रिजल्ट भारत सरकार ग्यारह मिलियन अमेरिकन डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट करने जा रहा है, और ये जो project है इसको डेवलप करने वाला है बेंगलुरु बेस्ड you solar company. अब ये asian development bank या एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बैंक, ये सब कुछ टॉपिक्स है जो upsc में पूछे जाते हैं। तो नॉर्मली asian development bank का क्या फंक्शन है, अगर इसको बहुत ही कम शब्दों में समझा जाए तो इसके नाम में ही डेवलपमेंट है। तो asian development bank उन सब जगहों को डेवलप करता है या सोचता है या फाइनेंस करता है जिसका कि एक ग्लोबल इंपॉर्टेंस हो, खास करके इंफ्रास्ट्रक्चर में। सपोज that दो देशों के बीच में अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो जाता है तो उस डेवलपमेंट से जो ग्लोबल इकॉनमी है वो भी डेवलप करेंगे, तो इस तरीके का जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करता है। मेजॉरिटी ऑफ टाइम्स क्या होता है कि asian development bank या ऐसे ही कुछ बैंक तभी loan सैंक्शन करते हैं जब जो बिड होता है वो जो सबसे लोएस्ट बिडर होता है उसी को लोन सैंक्शन होता है। यहाँ पे हमें एक चीज समझ जाना चाहिए कि चाइना ने जो बिड दिया था वो सबसे लोएस्ट बिड था, इसी के कारण Asian Development Bank उस project को फाइनेंस कर रहा था। अब क्योंकि भारत सरकार Asian Development Bank से loan नहीं ले रहे हैं तो एज अ रिजल्ट क्या हो रहा है कि भारत सरकार को ये project अपने जेब से फंड करना पड़ रहा है। हालांकि ये project कैंसिल हो गया, लेकिन इसका ये कहीं से आप मतलब मत समझिएगा कि Sri Lanka में चाइना का जो इन्फ्लुएंस है वो कहीं से भी घट गया है। मोर और लेस बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स होते हैं जिसको कि चाइना फंड करता है और उसके बारे में पब्लिक डोमेन में जानकारी नहीं आता है। इस मैप की मदद से हम समझेंगे कि आखिर में क्यों चाइना इतना इंटरेस्टेड रहता है गल्फ ऑफ एडन या अरेबियन सी या पर्शियन गल्फ के आसपास अपने कंट्रोल को मेंटेन करने की। तो अब तक ये हमें समझ में आ ही चुका है कि रेड सी और गल्फ ऑफ एडन दुनिया का one of the busiest sea trade route है, जहां पे अगर एक दिन के लिए अगर, अगर यहाँ पे ट्रैफिक जैम होता है किसी भी तरीके से तो दुनिया का जो इन्फ्लेशन है वो बढ़ सकता है या उसके जो चांसेस होते हैं वो बढ़ जाते हैं। क्योंकि अभी इसराइल और हमास के बीच में कॉन्फ्लिक्ट या वॉर चल रहा है, तो इसलिए यमन में कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं जो हमास को सपोर्ट करते हैं, तो इसलिए यहाँ से जो ट्रेड, यहाँ से जो कार्गो शिप जाता है उसको यहाँ पे, अ, अटैक किया जाता है, क्योंकि यहाँ पे ये जो एरिया है ये काफ़ी छोटा एरिया है, तो बाय डिफॉल्ट यहाँ पे जो स्पीड होता है वो घट जाता है, तो एक पर्याप्त समय मिल जाता है, अ, हाउती रेबल्स को कार्गो शिप के ऊपर अटैक करने के लिए। और जिबूती के बारे में कहा जाता है कि ये चाइना का ऑलमोस्ट एक कॉलोनी बन ही चुका है। इसके अलावा भी अगर ईरान के बारे में अगर बात किया जाए तो ईरान एक सैंक्शनड देश है, उसके साथ ईरान के पास का-, काफ़ी ऑयल है। तो क्योंकि जब कोई देश सैंक्शनड हो जाता है तो वो अपने ऑयल को बेच नहीं पाता है, क्योंकि चाइना भी एक दुनिया का हम कह सकते हैं कि one of the strongest country है, जिसका कि सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी है, तो ये ईरान से ऑयल परचेस करता है। तो अगर ये ईरान से ऑयल परचेस करेगा तो कहीं ना कहीं इसे पर्शियन गल्फ या ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज हो गया या गल्फ ऑफ ओमान हो गया। तो बेसिकली अगर मैं इसको, अ, जूम आउट करके दिखाऊं तो अगर शिप यहाँ से अगर चलता है तो कहीं ना कहीं इस वाले पूरे एरिया में जो इंडियन नेवी है उनका डोमिनेंस होता है। अगर बाय डिफॉल्ट चाइना अगर Sri Lanka में एक अपना अच्छा बेस बना लेता है या मालदीव्स में अगर वो अपना अच्छा बेस बना लेता है, ऑलमोस्ट जिबूती में चाइना का कंट्रोल है, बहुत हद तक पाकिस्तान का यहाँ पे जो ग्वादर पोर्ट है उसको डेवलप कर रहा था, लेकिन अभी बीते कुछ महीनों में कह सकते हैं कि ये project को रोक दिया गया है, क्योंकि बलूचिस्तान प्रोविंस में इतने सारे अटैक किए गए चाइनीज नेशनल्स या उनके इंजीनियर्स के ऊपर कि चाइना को ये project को पार्ट टाइम के लिए रोक देना पड़ा। तो अगर आप इन सब चीज़ों को अगर आप कनेक्ट करेंगे और सोचेंगे और समझेंगे तो यहाँ से अगर शिप चल के आता है तो कहीं ना कहीं चाइना को इस एरिया को यूज़ करना पड़ेगा। अगर रेड सी और गल्फ ऑफ एडन से भी अगर शिप चल के आता है तो कहीं ना कहीं उसे अरेबियन सी को टच करना ही पड़ेगा। और अलग-अलग जगह पे चाइना अपना इन्फ्लुएंस को क्रिएट करना चाहता है, जो कि भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से बिल्कुल भी सही नहीं है। शिप यहाँ से चल के आता है, फिर यहाँ पे आपका पड़ जाता है मलक्का स्ट्रेट। चाइना का ये सब कुछ फेवरेट रूट है और गल्फ ऑफ एडन और रेड सी का इस्तेमाल दुनिया के यानी कि ग्लोबल ट्रेड में कुछ लगभग 12-13% का इस्तेमाल होता है और चाइना के लिए ये लगभग लगभग कुछ 50% से भी ऊपर का ये चाइना इसको इस्तेमाल करता है इस ट्रेड रूट को। तो इन अ वे हम कह सकते हैं कि अगर चाइना फ्यूचर में कभी भी अगर हमसे लड़ता है तो हमारे पास इतने कैपेबिलिटीज़ हैं कि चाइना का जो सप्लाई है उसको यहाँ पे हम रोक दें। और जब किसी भी देश का जब सप्लाई को रोक दिया जाता है तो बाय डिफॉल्ट वो देश फिर कमज़ोर हो जाता है और वॉर को जीतने के लिए उसके जो चांसेस होते हैं वो ऑटोमेटिकली घट जाते हैं। और ये गल्फ ऑफ एडन या रेड सी का जो इम्पोर्टेंस है ये कोई आज का इम्पोर्टेंस नहीं है, ये सिंस ग्रीक और रोमन टाइम्स का से ये चलता हुआ ट्रेड रूट आ रहा है। और ये ना कि सिर्फ चाइना के लिए इम्पोर्टेंट है बल्कि भारत के लिए भी इम्पोर्टेंट है, बहुत हद तक साउथ एशियन जो कंट्रीज है उनके लिए भी ये इम्पोर्टेंट है। तो ये ट्रेड रूट जितना ही पुराना है लोग उससे उतने ही फेमिलियर हैं और जब आप जितना ही फेमिलियर होते हैं किसी भी चीज़ से तो आप उसी का इस्तेमाल बार-बार करना चाहते हैं। और बाय डिफ़ॉल्ट अगर इस रास्ते से अगर ट्रेड अगर होता है तो इसका कोई ऑल्टरनेटिव फिलहाल अब तक जनरेट हो नहीं पाया है। अगर चाइना ईरान से अगर ऑयल परचेस करता तो मोस्ट प्रोबेबली वो ग्वादर पोर्ट या दोनों देशों के बीच से ही वो, अ, गैस पाइपलाइन या ऑयल पाइपलाइन को वो स्टैब्लिश करके अपने हिसाब से वो चाइना में पहुंचाता, लेकिन वो सब हो नहीं पाया। इसलिए बाय डिफॉल्ट चाइना को कहीं ना कहीं Arabian Sea, Gulf of Aden या पर्शियन गल्फ का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा अपने सामान को इम्पोर्ट करने के लिए। अब क्योंकि, अ, ईरान के ऊपर सैंक्शन लग गया है इसलिए ईरान को अपने ऑयल को बेचना ही है, क्योंकि हर देश का एक अपना खर्च होता है, एक अपना एक्सपेंस होता है। तो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाते हुए चाइना बहुत ही सस्ते कीमत पे, अ, ईरान से ऑयल परचेस कर रहा है बिना यूएस से डरे हुए। जब भी हम इस तरीके का ग्लोबल न्यूज़ पढ़ते हैं तो हमें बहुत ही न्यूट्रल तरीके से रह के चीज़ों को सीखना होता है और समझना होता है। चाइना से हमारे रिलेशंस अच्छे नहीं है, लेकिन इसका ये कहीं से मतलब नहीं होता है कि जो चाइना का कैपेबिलिटी है उसको हम अंडर एस्टिमेट करें और उसको हम इग्नोर करें। अगर हम जो फैक्ट्स जो हो रहा है अगर उसको हम इग्नोर करते हैं तो कहीं ना कहीं जो रियलिटी है उससे हम मुंह मोड़ते हैं। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.